दर्शकों, जून का महीना शुरू होने जा रहा है और हम सब इसमें प्रवेश करेंगे और यह हम ज़रूर जानना चाहेंगे ये महीना हमारे लिए कैसा जाएगा, जो भी ग्रह गोचर की स्थिति बनेगी उसका क्या परिणाम हमारे जीवन में देखने को मिलेगा वो हम समझेंगे। क्योंकि ग्रह गोचर की स्थिति का परिणाम निश्चित तौर से आपके डे टू डे लाइफ में देखने को मिलता है। जैसे आपके स्वास्थ्य की बात करें तो किस प्रकार स्वास्थ्य का परिणाम आपको जून के महीने में देखने को मिलेगा, क्या उतार चढ़ाव आपको इसके संदर्भ में देखने को मिल सकता है। इसके अलावा शिक्षा करियर के लिए जून का महीना कैसे जाएगा, क्या कुछ बदलाव के संकेत आपको मिलेंगे, कुछ ग्रोथ के चांसेस बनेंगे, कुछ इस प्रकार हम चर्चा करेंगे। आपके कार्य क्षेत्र की, कार्य क्षेत्र में किस प्रकार का माहौल रहेगा, क्या ग्रोथ के चांसेस या कुछ नई जॉब के चांसेस बनेंगे। उसके बाद उसके बाद हम चर्चा करेंगे आपके व्यवसाय की, बिजनेस के लिए कि जून 2024 का महीना आपके लिए कैसा जाएगा, जो भी ग्रह गोचर किसी बनेगी आपके फाइनेंशियल सेक्टर में, आपके रियल एस्टेट में किस प्रकार का प्रभाव देखने को मिलेगा। इसके अलावा आपके प्रेम संबंध यानी लव रिलेशनशिप के लिए जून का महीना कैसे जाएगा। उसके बाद हम चर्चा करेंगे आपके विवाहित दंपत्ति के लिए, विवाहित दंपत्ति के लिए कैसा रहेगा, क्या संतान प्राप्ति के योग बनेंगे। साथ ही ज्योतिष प्रमाणिक उपाय हम बताएंगे, तो वीडियो के अंत तक जरूर बने रहे। हरे कृष्णा दर्शकों, Vedic Astro Kendra में आपका स्वागत है। मैं ज्योतिष आचार्य पूजा। सो हमारी मासिक राशि वाले देश की श्रृंखला में हमने अब तक आपको छह राशियों के बारे में बता चुके हैं। आज के इस वीडियो हम चर्चा करेंगे सातवीं राशि तुला राशि के बारे में। तुला राशि के लिए जो जातक है उनके लिए जून का महीना कैसा जाएगा, जो ग्रह गोचर की स्थिति बन रही है आप अपनी जन्म राशि और लगन के अनुसार देख सकते हैं, जो कि इस प्रकार है। लग्नेश शुक्र आपके अष्टम भाव में बृहस्पति, सूर्य और बुध के साथ गोचर कर रहे हैं। इसके अलावा राहु के साथ मंगल आपके छठे भाव में गोचर कर रहे हैं और केतु आपके द्वादश भाव में गोचर कर रहे हैं। शनि आपके नवम भाव में, पंचम भाव में गोचर करें, जो आपके योग कारक ग्रह हैं। अब इसमें कुछ परिवर्तन देखेंगे, जैसे एक जून को आपका जो अंगारक योग बन रहा है छठे भाव में वो खत्म हो जाएगा। मंगल यहाँ से निकल के आपके सप्तम भाव मेष राशि में अपनी राशि में प्रवेश कर जाएंगे। बहुत अच्छी राहत की बात है, लेकिन साथ ही साथ थोड़ा आपको चिंता की बात हो सकती है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो आपके लग्नेश शुक्र जो है बारह जून को अष्टम भाव से निकल के नवम भाव मिथुन राशि में प्रवेश कर जाएंगे। ये भी आपके लिए बहुत बड़ी राहत वाली बात रहेगी। उसके बाद चौदह जून को बुध भी आपके अष्टम भाव से निकल के नवम भाव में अपनी राशि मिथुन राशि में प्रवेश कर जाएंगे। उसके नेक्स्ट डे यानी पंद्रह जून को सूर्य भी आपके अष्टम भाव से निकल के नवम भाव में प्रवेश कर जाएंगे। बुध पुनः राशि परिवर्तन करेंगे। उनतीस जून को आपके नवम भाव से निकल के दशम भाव कर्क राशि में प्रवेश करेंगे और शनि तीस जून को आपके पंचम भाव में गोचर करते हुए वक्री अवस्था में आ जाएंगे। तो ये कुछ ग्रह गोचर की स्थिति बनने जा रही है जून के महीने में। इसका पूरा विश्लेषण हम आपको देंगे, लेकिन शुरुआत करने से पहले आपसे हमारा एक निवेदन है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस करें। इसके अलावा आप हमारे चैनल को लाइक और शेयर जरूर करें। तो स्वास्थ्य से हम शुरुआत करते हैं। तो स्वास्थ्य की यदि बात करें, देखिए आपके छठे घर के स्वामी बृहस्पति आपके अष्टम भाव में गोचर करें तो एक प्रकार से विपरीत राजयोग का निर्माण करें, पर क्योंकि छठे भाव में राहु भी गोचर कर रहे हैं, विपरीत राजयोग का निर्माण तभी फलित होता है जब आप किसी विपरीत परिस्थिति में होते हैं, उससे फिर बाहर निकलते हैं। तो ये आप मान लीजिए कि कुछ ना कुछ समस्या आपको स्वास्थ्य से लेकर संबंधित आपको देखने को मिल सकती है।
इसके अलावा आपको कुछ पहले से समस्या बनी हुई है तो उसमें भी कुछ आपको उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है। शुगर के मरीज अपना अच्छे से ध्यान रखें, कुछ इससे रिलेटेड प्रॉब्लम आपको देखने को मिल सकती है। एक जून के बाद मंगल आपके सप्तम भाव में प्रवेश करेंगे, पूर्ण दृष्टि आपके लगन में पड़ेगी, तो अत्यधिक क्रोध, स्ट्रेस और ब्लड ब्लड से रिलेटेड प्रॉब्लम की भी समस्या देखी जा सकती है। खान पान की वजह से भी कुछ आपको दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है, कुछ स्लो डाइजेशन या लीवर की समस्या भी देखी जा सकती है। तो खान पान को उचित रखें, यानी आप अगर prevention is better than cure, अगर आप पहले से प्रिवेंशन करके चलेंगे तो आपको आगे चल के कोई खास समस्या का सामना करना नहीं पड़ेगा। इसके अलावा द्वितीय भाव में जो है मंगल की दृष्टि पड़ेगी, तो निश्चित तौर से आपकी वाणी पर थोड़ा कंट्रोल बना के चलना होगा, कहीं ना कहीं इसकी वजह से आप लोगों को आहत कर सकते हैं। गुस्सा, अत्यधिक स्ट्रेस की वजह से समस्या भी देखी जा सकती है, कुछ खर्चा इस प्रकार का समस्या समस्या कारण आपको देखने को मिल सकता है। तो इस प्रकार आपको अपना ध्यान रखना है। और साथ ही हृदय के मरीज हैं, आप व्यायाम जरूर करें, योगा करें, प्राणायाम ज़रूर करें। यदि आप चाहते हैं कि आपके लंग्स मजबूत रहें तो छोटी मोटी एक्सरसाइज या व्यायाम या योगा कर सकते हैं। इसके अलावा ध्यान आपके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कहीं ना कहीं आप स्ट्रेस को आउट ऑफ कंट्रोल बनते देखेंगे और जिसकी वजह से गुस्से में आपका कोई कंट्रोल नहीं रहेगा, तो आपके लिए जो है ध्यान, मेडिटेशन बहुत ज़रूरी है। पर क्योंकि मैंने जैसे बताया है कि यहाँ पे बृहस्पति विपरीत राजयोग का निर्माण कर रहे हैं, तो निश्चित तौर से आपको किसी भी परिस्थिति से बाहर निकलने में मदद भी मिलेगी। खासकर बारह जून के बाद जैसे ही लग्नेश आपके अष्टम भाव से निकलकर नवम भाव में प्रवेश करेंगे तो काफ़ी सुधार आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा जून में जैसे ही शनि आपके वक्री अवस्था में आ जाएंगे तो निश्चित तौर से कुछ डिसीजन लेने में, निर्णय लेने में आपको थोड़ा असुविधा का सामना करना पड़ सकता है। कुछ तथ्य ऐसे हैं जो कुछ ऐसे काम है जो आपको बार बार करने पड़ सकते हैं, कुछ इसकी वजह से भी कुछ इरिटेशन या कह सकते हैं कुछ फ्रस्ट्रेशन देखी जा सकती है। इसके अलावा अगर हम बात करें आपके शिक्षा और करियर की, देखिए पंचम भाव में शनि गोचर कर रही है, एक अच्छा सूचक भी है क्योंकि शनि पढ़ाई में थोड़ा आपको पुशअप करने के लिए जो है प्रेरित करता है, आपको उकसाता है, क्योंकि देखिए शनि कहीं ना कहीं बाउंड्री का निर्माण करता है जहाँ पे आप आलस के कारण अपनी बाउंड्री में ही जो है फंसे रह जाते हैं। तो शनि आपको चाहता है कि आप अपनी बाउंड्री से बाहर निकले, अपने आलस्य को त्यागें, मेहनत करें, स्ट्रगल करें, यदि आप चाहते हैं आपको सफलता मिले। कहीं ना कहीं इसकी वजह से आपकी पढ़ाई थोड़ी बाधित हो सकती है, खासकर तीस जून के बाद। लेकिन क्योंकि शनि यहाँ पे आपको मेहनत भी करवाता है और संघर्ष भी करवाता है तो उसका परिणाम भी अनुकूल आपको देखने को मिलता है। मंगल आपके सप्तम भाव में प्रवेश करेंगे और आपके दृष्टिपूर्ण आपके जो लगन में पड़ेगी तो कुछ आपके भीतर ऊर्जा देखी जा सकती है। कंपटीशन में ज़रूर आप अति आत्मविश्वासी होने से बचें, क्योंकि कहीं ना कहीं बहुत कुछ आप इग्नोर करते नजर आ रहे हैं या कुछ आप लापरवाही करते नजर आ रहे हैं, जिसकी वजह से परिणाम आपके पक्ष में नहीं हो पाएगा। तो यदि आप चाहते हैं कि प्रतियोगिता में आपको सफलता मिले तो आप अच्छे से पूरी तरीके से तैयारी करें। इसके अलावा अगर हम बात करें कैंपस प्लेसमेंट की, कैंपस प्लेसमेंट में संघर्ष के साथ विजय आपको ज़रूर देखने को मिलेगी। खासकर जैसे ही लग्नेश आपके नवम भाव में प्रवेश करेंगे और उसके बाद जो बुध भी है वो भी प्रवेश करेंगे आपके नवम भाव में और फिर उसके बाद दशम भाव में प्रवेश करेंगे, तो निश्चित तौर से आप देख सकते हैं कि कोई ना कोई आपको इसके संदर्भ में कुछ अच्छे ऑफर मिल सकते हैं, कुछ इंटर्नशिप के ऑफर मिल सकते हैं। लेकिन क्योंकि राहु की दृष्टि आपके दशम भाव में रहेगी तो आप अपने आप भीतर एक धैर्य बना के चलें।
दूसरी बात है कि आपको बहुत समझ के चलना है कि एक संतुष्टि की कमी भी देखी जा सकती है, कोई कुछ एडजस्टमेंट करना पड़े या कुछ समझौता करना पड़े तो उसके लिए आप खुद को तैयार या फिट महसूस नहीं करेंगे। और यही एक वजह होगी कि जहाँ पे आप लगातार एक तरह से कह सकते हैं कि अस्थायीपन या कह सकते हैं कि इंस्टेबिलिटी करियर में देख सकते हैं और ये आपके लिए अच्छा साबित नहीं होगा, धैर्य बना के चले। इसके अलावा जैसे मैंने बताया करियर की शुरुआत जो है आपकी काफ़ी बढ़िया रह सकती है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि किस प्रकार आप लेते हैं। कहीं ना कहीं आपके भीतर एक स्टेबिलिटी की कमी देखी जा सकती है, मनोच्चाटन की कमी देखी जा सकती है, जिसकी वजह से आप बहुत जल्दी आपका मन जो है आपके काम में उच्चाट हो सकता है, डिस्ट्रैक्ट हो सकता है। इसकी वजह से आप फ्रिक्वेंट अपनी जॉब चेंज करने के लिए आप प्रयास कर सकते हैं। ये आपके करियर के लिए बिल्कुल भी सही साबित नहीं होगा। अगर आप चाहते हैं कि एक स्टेबल आपको ग्रोथ मिले तो आपको अपने करियर में समय देना होगा। बिना समय के आप कोई भी एक स्टेबल ग्रोथ अपने करियर में नहीं देख सकते हैं। इसका आपको अच्छे से ध्यान रखना होगा। और कहीं भी आपको इसकी वजह से समस्या है या राहु की वजह से या मंगल की वजह से कोई समस्या का सामना करना पड़ रहा है तो आपको मेडिटेशन ज़रूर करना चाहिए। ये आपके फोकस बनाने में आपकी मदद करेगा। अब बात करेंगे आपके कार्य क्षेत्र की, जो पहले से नौकरी पेशा लोग हैं उनके लिए कैसा रहेगा। देखिए मैंने जैसे बताया कि लग्नेश की जैसी पोजीशन ठीक होगी तो निश्चित तौर से आपको आपकी आपके भीतर जो भी क्षमता है, जो क्रिएटिविटी है, उसको आपको पहचानने में, उसको निखारने में या उसको प्रदर्शन करने में आपको मदद मिलेगी। इसके अलावा हम देख रहे हैं कि जो आप नई जॉब के लिए प्रयास करें तो उसके लिए पूरी तरीके से ग्राउंडेड होकर रहें, वास्तविक स्थिति को समझें, अपनी तरफ से आंकलन बिल्कुल भी ना लगाएं क्योंकि आप गलत साबित हो सकते हैं। कहीं ना कहीं आप जल्दबाजी भी करते नजर आ रहे हैं तो इससे भी आपको परहेज करना होगा। यदि आप चाहते हैं कि आपको एक स्टेबल करियर मिले तो आपको इसी दिशा में काम करना होगा। ग्रोथ के अच्छे चांसेस देखने को मिलेंगे मध्य जून के बाद, क्योंकि कहीं ना कहीं मामला अटकता नजर आ रहा है, क्योंकि एकादश के स्वामी सन जो सूर्य है आपके अष्टम भाव में गोचर कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं मामला रुक सकता है, अटक सकता है, आगे के लिए टल सकता है। इसके अलावा अगर हम बात करें आपको अगर स्थान से बाहर आपको कोई जॉब का ऑफर मिल सकता है तो उसमें काफ़ी उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है, क्योंकि इसमें अभी बात बनती नज़र नहीं आ रही है, इसमें काफ़ी रुकावट अवरोध का सामना करना पड़ सकता है। कुल मिला के ग्रोथ के चांसेस आपको मध्य जून के बाद ही बनना शुरू होंगे, लेकिन कहीं ना कहीं संतुष्टि की कमी की वजह से आपको छोटी भी ग्रोथ को आप हल, बहुत हल्के लाइटली ले सकते हैं और अपने आप को मोटिवेट करना चाहिए, क्योंकि इसके अभाव में आप काम में अपना हंड्रेड परसेंट नहीं दे पाएंगे, तो ये बहुत ज़रूरी है। देखिए, सफलता छोटी हो या बड़ी हो, होनी ज़रूर चाहिए। कांस्टेंट अगर लगातार कुछ ना कुछ मिलता जाता है तो एक मन में एक आशा होप बनी रहती है, लेकिन कहीं ना कहीं यदि आप ज़रूरत से ज़्यादा अपेक्षा कर रहे हैं तो ये आपके लिए अच्छा साबित नहीं होगा। कुल मिला के अगर कहें तो अधिकारी के साथ शुरुआत के संबंध में कुछ गिरावट देखी जा सकती है, खासकर किसी कलीग या को वर्कर को लेकर कुछ गिरावट देखी जा सकती है, या आप ही किसी बात का कुछ गलत मतलब निकाला जा सकता है, या आपने कोई ऐसा एक्शन लिया है किसी की मदद के लिए उसके लिए भी कुछ गलत फहमी देखी जा सकती है, लेकिन कुल मिला के आपको धैर्य बना के रखना है। मध्य जून के बाद का समय आपके लिए बहुत ही फेवरेबल रहेगा। व्यवसाय बिजनेस की यदि हम बात करें तो देखिए मंगल का जैसे ही आगमन होता है आपके सप्तम भाव में अपनी ही राशि में एक तेजी देखेंगे। हालांकि बिजनेस पार्टनर के साथ कुछ कहा सुनी या कुछ मतभेद हो सकते हैं, लेकिन फिर भी आपकी ऊर्जा में थोड़ी बढ़ोतरी देखेंगे। मध्य जून के बाद ये स्थिति और बेहतर नजर आएगी। कुछ अच्छे ऑफर्स आपको मिल सकते हैं, रियल एस्टेट से संबंधित है या आपको शेयर मार्केट से संबंधित, उसमें भी अच्छा लाभ आपको देखने को मिलेगा, अच्छा उछाल देखने को मिल सकता है। फाइनेंशियल सेक्टर में मजबूती की जो आप अपेक्षा कर सकते हैं मध्य जून के बाद कर सकते हैं। अभी काफी फ्लक्चुएशन उतार चढ़ाव इसके संदर्भ में देखने को मिल सकता है। विदेश से अगर आप प्रयास कर रहे हैं तो निश्चित तौर से अभी समय आपके लिए पक्ष में नहीं है, क्योंकि कहीं ना कहीं बात बनती नजर नहीं आ रही, आगे टल रही है और जो बात बन रही है उसमें भी कुछ खास आपको लाभ देखने को नहीं मिलेगा। तो फिलहाल अभी कुछ बात बनती नजर नहीं आएगी, लेकिन अन्य क्षेत्र में आप काफी अच्छा बेहतर कर सकते हैं, इंजीनियरिंग सेक्टर में अच्छा कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ आर्ट के फील्ड में है, कुछ डिजाइनिंग के सेक्टर्स में है, या आप कह सकते हैं कुछ फूड इंडस्ट्री से संबंधित है। तो मध्य जून के बाद का समय जो है आपके पक्ष में रहेगा। अच्छी ग्रोथ आपको देखने को मिलेगी, एक स्टेबल स्टेबिलिटी आपको देखने को मिलेगी। और अब तक जो भी अड़चने हैं, ये कानून से संबंधित या कुछ सरकार से संबंधित कुछ अड़चने हैं, वो भी धीरे धीरे दूर होंगी। आपके कॉन्फिडेंस में सबसे बड़ी बात है वृद्धि देखने को मिलेगा मध्य जून के बाद। शुरुआत आपको थोड़ी धीरे धीरे होगी, लेकिन जल्दी ही इसमें स्पीड आपको देखने को मिलेगी। तो कुल मिला के आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा जून का महीना, खासकर मध्य जून के बाद। अब लव रिलेशनशिप की यदि हम बात करें, यानी प्रेम संबंध की यदि हम बात करें, तो देखिए पंचम भाव में शनि अपनी राशि में गोचर कर रहे हैं। एक स्टेबिलिटी बनी हुई है, परिपक्वता बनी हुई है, मैच्योरिटी बनी हुई है आप लोगों के रिलेशनशिप को लेकर। लेकिन कहीं ना कहीं आपके भीतर कुछ अब जल्दबाजी दिखती नजर आएगी। आप चाहेंगे कि आपके संबंध को एक स्पीड मिले, एक नाम मिले, या आप उसको आगे लेके जाएं, या अगर ऐसा कुछ नहीं होता तो हो सकता है कि आप उसको वही खत्म करें, क्योंकि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ आपको शुरुआत में कह सकते हैं कन्फ्यूजन की स्थिति का सामना करना पड़ सकता है, खासकर जब तक कि लग्नेश आपके अष्टम भाव में गोचर करें, तो कहीं ना कहीं आप किसी अन्य व्यक्ति के प्रति भी आकर्षण महसूस कर सकते हैं और जिसकी वजह से आप अपने प्रेजेंट रिलेशनशिप को पूरी तरीके से जस्टिफाई नहीं कर पाएंगे। और यही एक वजह होगी कि आप लोगों के बीच में एक डिस्टेंस का जो है आपको देखने को मिल सकता है, आभास हो सकता है आपको डिस्टेंस का। इसके अलावा कहीं ना कहीं पुराने संबंध आपकी लाइफ में फिर से आ सकते हैं, कुछ पुराने कॉन्टैक्ट्स आपकी लाइफ में फिर से आ सकते हैं, तो इसकी भी संभावना देखी जा सकती है। कुल मिला के अगर आप विवाह की चर्चा भी करना चाह रहे हैं तो उसमें बहुत जल्दबाजी करते नजर आ रही है, या पार्टनर की तरफ से कुछ दबाव आपको देखने को मिल सकता है। लेकिन फिलहाल बात तो तभी बनेगी पंद्रह जून के बाद, जब सारी स्थिति आपके पक्ष में रहेगी। जल्दबाजी बिल्कुल नहीं दिखाएं, कुछ, कुछ आप अन्य समस्या में भी पड़ सकते हैं। विवाहित दंपत्ति की बात करें जो पहले से शादीशुदा हैं, उनके लिए अगर हम बात करें, देखिए मंगल आ रहे हैं तो बहुत सावधान हो जाइए। अपनी राशि मेष राशि में अग्नि तत्व की राशि, अग्नि तत्व के ग्रह हैं, तो निश्चित तौर से आपके पार्टनर जो आपके जीवन साथी है उनके स्वभाव में अत्यधिक क्रोध, उग्रतापन देखा जा सकता है, जल्दबाजी देखी जा सकती है। कहीं ना कहीं आपके आ, आ, आप लोगों के बीच में भी इसकी वजह से कुछ ना कुछ प्रॉब्लम देखी जा सकती है।
कुछ अहम की समस्या आप लोगों के बीच में बनी हुई है। हालांकि मध्य जून के बाद आपके स्वभाव में कुछ परिवर्तन देखने को मिलेगा, जहां पे आप अपनी तरफ से सहयोग या कोऑपरेट करने के लिए तैयार हो सकेंगे, लेकिन शुरुआत कह सकते हैं कि कुछ अच्छी नहीं रहेगी आप लोगों के बीच में। संतान के लिए प्रयास करें तो संघर्ष और मेहनत के साथ ही आपको सफलता मिलेगी। इसके अलावा संतान पक्ष से आपको संतोष प्राप्त हो सकता है। कुछ असंतोष की भावना भी देखी जा सकती है, क्योंकि संतान के ढुलमुल रवैया या ढीलापन की वजह से आपको थोड़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है, बहुत मेहनत करनी पड़ सकती है संतान के पीछे। तो कुछ इस प्रकार की आपको परिस्थिति देखने को मिल सकती है। अब उपाय की बात कर लेते हैं। देखिए, शुक्रवार को आप गाय की सेवा करें, कुछ भी आप खिलाएं, रोटी या आप गुड़ के साथ उनको खिला सकते हैं, तो ये अच्छी रहेगा आपके लग्नेश के लिए। श्री सूक्त का पाठ आप कर सकते हैं शुक्रवार के दिन आपके लग्नेश के लिए और आपकी खुद के पर्सनल लाइफ के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। साथ ही मंगल के लिए आप हनुमान चालीसा का पाठ आप ज़रूर करें, लेकिन हो सके तो आपके जो योग कारक ग्रह शनि को उनको प्रसन्न करने का प्रयास अवश्य करें। उनसे संबंधित जो भी आप उपाय करना चाहें वो सब कर सकते हैं। दर्शकों, आपके जो भी प्रश्न, सजेशन या राय है आप हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालें। हरे कृष्णा।